Hello everyone, online music class के advancedcourse के इस दूसरे video में आपका फिर से स्वागत है। आप देख रहे हैं हमारा channel SachSaj और मैं हूं आपकी सेवा में Sachin Pardeshi. दोस्तों, आप अगर हमारे channel पर नए आए हैं तो इस channel को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और अगर आप भी हमारे साथ संगीत सीखना चाहते हैं तो इसी channel पर हमारे बेसिक कोर्स के 14 वीडियोस को शुरू से देखकर सीख सकते हैं। लेकिन इस video को शुरू करने से पहले अब आपको एक महत्वपूर्ण बात समझना जरूरी है कि संगीत को सीखने के दो तरीके हैं, एक सुनकर और दूसरा टेक्निक से। दोस्तों, टेक्निक उसे कहते हैं जो आपको अवेलेबल रिसोर्सेस में कुछ हासिल करने में मदद करती है। हम भी आपको बिना असली इंस्ट्रूमेंट के उसे बजाना सिखा रहे हैं, तो जाहिर सी बात है कि हमारा संगीत सीखने सिखाने का तरीका ट्रेडिशनल नहीं है, लेकिन फिर भी लोग यहाँ हमारे बेसिक कोर्स से बजाना सीख चुके हैं, जो आप हमारे online music class video number 15 के video में देख सकते हैं। तो आइए अब एक और टेक्निक से हम Pianoharmonium में इंडियन म्यूजिक के बेस पर बजाई जाने वाली एक मुश्किल चीज को बजाना सीखना शुरू करते हैं, जिसके लिए आपको एक होमवर्क पिछले video में दिया गया था, जिसमें म्यूजिक का एक टेबल आपको पक्का याद कर लेने के लिए कहा था। आपने याद नहीं किया हो तो पहले उसे याद कर लीजिए भाई, और अगर याद कर लिया है तो जैसे मैं बोल के दिखा रहा हूं वैसे आप बिना देखे बोल सकते हैं या नहीं, ये चेक कर लीजिए, क्योंकि दिखने में बहुत छोटी लगने वाली यह चीज बहुत काम की है, ये जल्दी ही आपको पता चल जाएगा। तो सुनिए और मेरे साथ दोहराइए। सा वन रे, रे वन ग, ग जीरो म, म वन प, प वन ध, ध वन नी, नी जीरो सा। इससे भी फास्ट। सा वन रे, रे वन ग, ग जीरो म, म वन प, प वन ध, ध वन नी, नी जीरो सा। फिर से सा वन रे, रे वन ग, ग जीरो म, म वन प, प वन ध, ध वन नी, नी जीरो सा। सा वन रे, रे वन ग, ग जीरो म, म वन प, प वन ध, ध वन नी, नी जीरो सा। <laughs> याद रखिए, सिर्फ मजे के लिए हम नहीं कर रहे हैं। इसे जितना ज्यादा फास्ट बोलकर आप याद कर लेंगे उतना जल्दी आप इन स्वरों को कीबोर्ड पर ढूंढकर बजा पाएंगे। जी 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 जी। अब आते हैं असली पॉइंट पर। ये टेबल आपको कीबोर्ड की किसी भी की से अगर हम सा रे ग म बजाना शुरू करते हैं, इन स्वरों की कीज को आसानी से ढूंढकर उसे बजाने में आपकी हर बार मदद करेगा। आइए देखते हैं कैसे। अब आप अपना पुराना छोटे Piano का drawaing निकालिए और देखिए क्या आपको समझ में आ रहा है कि सा वन रे के बीच में ये वन क्या है भाई।
तो चलिए, आपने निकाल लिया अपनी पुरानी ड्राइंग, चलिए हम भी निकाल ले रहे हैं। ये नहीं, ये तो हमने बाद में बनाई थी, जो एकदम starting में जो ड्राइंग बनाई थी वो ये है, हमको ये निकालनी है, आप भी यही निकालिएगा। और अगर नहीं मिल रही है तो आप नहीं बना सकते हैं, हमारा video नंबर दो देख करके, online music class number two video. तो चलिए अब हमें ढूंढना है, पता लगाना है कि ये सावन रे में वन क्या है। इसका जवाब आपको ये ड्राइंग भी दे देगी, और अगर आपके पास रियल keyboard है तो उसको अगर आपने गौर से देखा और सारे गमा पध नि सा ये स्वरों को देखा तो आपको इसका जवाब मिल जाएगा। चलिए फिर भी हम इसको प्रॉपर तरीके से देख लेते हैं कि ये सावन रे में वन एक्चुअली है क्या। तो देखिए ये जो है ये सा keyboard की एक ड्राइंग है जिसमें ब्लैक और वाइट कीज़ हमें नज़र आ रही है और सारी वाइट कीज़ पे हमें स्वर लिखे हुए मिल रहे हैं, सा रे ग म प ध नि सा। और इनके अलावा इसमें जो ब्लैक कलर की कीज़ है वो भी नज़र आ रही है, और इन्हीं ब्लैक कलर की कीज़ की मदद से हम हमारे सा को ढूंढते हैं। ये आपने इसके पहले के video में देखा है। जो दो ब्लैक कीज़ एक साथ होती है उसके पहले ब्लैक कीज़ के पीछे वाली वाइट की सा होती है, ये हम सीख चुके हैं। तो चलिए अब गौर से देखिए सा और रे को, और सा वन रे का मतलब आपको समझ में आ जाएगा। फिर देखिए रे ग, इन दोनों को देखिए सिर्फ, और रे वन ग में ये वन क्यों है समझ में आ जाएगा। अभी भी नहीं समझ में आया तो अब आगे देखिए ग और म, ये दोनों कीज को ध्यान से देखिए, पूरी कीज को देखिए। तो अब ग और म के बीच में क्या है, ग जीरो म। अब तो समझ में आ गया होगा कि सा रे के बीच में वन क्यों है, रे ग के बीच में वन क्यों है और ग म के बीच में जीरो क्यों है। नहीं समझ में आ गया होगा। तो चलिए और आगे देख लेते हैं। म प, इसके बीच में भी म वन प है, वन है। प वन ध, ध वन नी और नी जीरो सा। मतलब ये जो वन है हमारे टेबल में, इसका मतलब है यहाँ सामने आपको दिख रहा है सा वाइट की है, रे वाइट की है, इसके बीच में वन है, मतलब ये ये वन जो है ये ब्लैक की है। फिर रे ग के बीच में भी वन है तो ये वन ये ब्लैक की है सेकंड नंबर वाली। ग जीरो म, ग म के बीच में कोई की नहीं है, इसलिए वहाँ ज़ीरो आ गया। म वन प, म प दोनों वाइट कीज के बीच में एक ब्लैक की है, इसलिए वहाँ पे वन आ गया। प वन ध, प और ध के बीच में एक ब्लैक की है, वहाँ वन आ गया। ध वन नी, ध नी के बीच में भी एक ब्लैक की है, वहाँ वन आ गया। फिर क्या है, नी ज़ीरो सा, नी सा के बीच में कोई ब्लैक की नहीं है। और सा के बाद फिर, फिर से अगर ये ड्राइंग बड़ी होती तो यही क्रम आगे हमें मिलता। ठीक है, अब यहाँ जो हमने टेबल याद किया, ये सीधा सीधा सा एक फार्मूला है जिससे हमें सा और रे, रे और ग, ग म, म प, प ध, ध नी, नी सा, इन सभी स्वरों के बीच में एक ही छूटती है या नहीं छूटती है ये पता चलता है। ठीक है, जैसे सा और रे के बीच में वन एक की छूटती है, मतलब उस वन का असल मतलब है सा वन की लेफ्ट रे, रे वन की लेफ्ट ग, ग नो की लेफ्ट म, ग जीरो म है मतलब ग जीरो की लेफ्ट म, म वन प है मतलब म वन की लेफ्ट प, प वन की लेफ्ट ध, ध वन की लेफ्ट नी, नी नो की लेफ्ट सा, मतलब नी जीरो सा। ठीक है, अब यहाँ पे ये समझने में हमें आसानी हो रही है क्योंकि ये सारे गम प ध नि सा सारे वाइट कीज पर आए हैं और जो कि लेफ्ट हो रही है वो सारी की सारी ब्लैक है। ठीक है, तो अब इसको आप एक फॉर्मूले की तरह याद रखिएगा। हो गया याद? तो अब इस फार्मूला को याद कर लेने के बाद अब फिर से अपना ड्राइंग पैड उठा लीजिए और स्क्रीन पर दिख रही इस लंबी ड्राइंग को बना लीजिए। ये ड्राइंग कैसे बनानी है ये हमने हमारे पहले के वीडियोस में सिखा दिया है, लेकिन इस बार अभी जो स्क्रीन पर ड्राइंग दिखाई दे रही है उसे बनाते वक्त एक बात का आपको ध्यान रखना है कि ब्लैक कीज़ बनाते समय आपको अब जो स्क्रीन पर ब्लैक कीज़ दिखाई दे रही है जिसमें वाइट सर्कल हर ब्लैक की पर नज़र आ रहा है, वैसा सर्कल आपको भी अपनी ड्राइंग में रखना है। इसके लिए आप कीज़ को ब्लैक करते समय उनमें पहले पेंसिल से सर्कल बना लें और उसे ब्लैक ना करें, बाकी एरिया को पूरा ब्लैक कर देंगे तो आपकी ड्राइंग भी सेम ऐसी ही बन जाएगी। अब अपनी इस नई ड्राइंग पर आप अभी किसी भी की पर कोई भी स्वर का नाम नहीं लिखेंगे।
और अब आपको अपना फार्मूला एक बार फिर से बोलकर याद कर लेना है। उसके बाद अपने Drawing के किसी भी एक की पर उंगली रखेंगे और ब्लैक कीज के सहारे उसकी पोजीशन को याद रख लेंगे। ठीक वैसे ही जैसे हम अभी तक अपने सा की की को ढूंढ लेते थे। अब आपने जहां उंगली रखी है वो ब्लैक या वाइट जो भी की हो, अब वही आपका सा है। और इस सा की की से आगे के स्वर रे ग म प ध नी सा आपको अपने फॉर्मूले को अप्लाई करके ढूंढ निकालना है और उनका नाम उन कीज पर लिखते जाना है। आप समझे? इसलिए हमने ब्लैक कीज पर सर्कल को व्हाइट रखा था। दोस्तों, ये काम हम आपको सिखाएं इससे पहले आपको खुद करना होगा। गलतियां होंगी, लेकिन यही अनुभव आपको आगे की चीज़ें सीखने में बहुत काम आएगा। इसलिए आप ये टास्क कंप्लीट करके अपनी Drawing की फ़ोटो हमें भेजिए, जिसके लिए आपको एक whatsApp group का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और आपके ड्राइंग्स को हम हमारे अगले video में शामिल भी करेंगे, जिससे कि सबको पता चले कि क्या गलतियां होती है और उन गलतियों से भी कैसे सीखा जाता है। दोस्तों, सेल्फ लर्निंग की इस प्रोसेस में गलतियां संगीत में आपका सबसे बड़ा गुरु साबित होता है। एक सिंपल सा उदाहरण आप भी आजमा कर देख लीजिए। आप ये जो ट्विंकल ट्विंकल गीत गीत हमने पहले सीखा था, नर्सरी राइम, अपने बच्चे के सामने कुछ गलत ट्यून में गाइए, वो तुरंत आपको टोक देगा। दोस्तों, हमने हमारे online music class की शुरुआत भी नर्सरी राइम से क्यों की, ये भी आपको अब समझ में आ ही गया होगा। दोस्तों, ये चार लाइन का छोटा सा गीत ट्विंकल ट्विंकल लिटिल स्टार आप में या आपके बच्चे में म्यूजिक के टैलेंट का पता लगा सकता है। आपको पता है वो टैलेंट गाने का है या बजाने का या दोनों का, ये भी पता लगा सकता है। हमारे आने वाले वीडियोस में ये आपको डिटेल में दिखाया जाएगा। उसके लिए देखते रहिए हमारा channel और channel का हर video. अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, ये टोटली फ्री है। और कर लिया है तो उसके आगे बेल के बटन को दबा दीजिए ताकि आपको हमारे हर video की सूचना तुरंत मिले। दोस्तों, अगर आपको हमारा ये प्रयास पसंद आ रहा हो तो लाइक करके इसे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें। ये सिर्फ एक channel नहीं है, ये कई लोगों में संगीत में छिपे टैलेंट को बाहर लाने का खुला मौका है, जिससे कई लोगों को खुद में छिपी इस प्रतिभा के परिचय से जीवन भर का आनंद मिल जाएगा। धन्यवाद।